मोधी गैलरी में भारत की संस्कृति और विरासत की एक जलक भी देखने को मिलेगे और ये आप डिजिटल तौर पे देख सकेंगे यहाँ पर LED लगाई गई है और आप देखे संस्कृतिक ध्रोवर का एक केबिन बना हुआ है और इसके अंदर तमाम जानकारियां दी गई है कि किस तरह से भारत हरपा काल से ले करके अब तक क्या इतिहास रहा है किस तरह से हमारे वेद रहे हैं और किस तरह से पुराणों में हमारा जिक्र है महात्मा गांधी के बारे में जानकारी कहने का मतलब है कि हम वैदिक काल से ले करके अब तक भारत ने किस तरह से प्रगति की है उन सारी चीजों के बारे में आपको यहाँ पर जानकारी मिलेगी। कि यहां पर प्रदर्शित किया रहा है और आप आ करके यहां पर देख सकते हैं सुन सकते हैं और सभी के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कैमरा प्रशन अवधेश चारसिया के साथ मनोहर केसरी इंडिया नियूस दिल्ली हम आपको दिखाते हैं कि मोदी गैलरी में और क्या क्या चीजे हैं ये आप देखे, मोदी गैलरी में जब हम करोना काल में जूज रहे थे तो उस समय कोविड-19 के समय प्रधान मंतरी नहींद मोदी ने क्या-क्या कदम उठाए, किस तरह से एडवाजरी बनाई गई, किस तरह से हमने कोविन एप बनाया, किस तरह से मेडिकल फैसलेटिस मोहिया कराए, किस तरह से हम आत्म निर्वर बने, इन सब चीज को ले करके आप इसमें देख सकते हैं, जानकारी भी हासिल कर सकते हैं, और तबसे बड़ी बात है कि इसमें ये भी बताया गया है कि कोविड जो है, हमारी बाडी को किस-किस पार्ट को उसमें एफेक्ट कर रहा था, कोविड क्या है, कोविड जो है, करोना वाइरस सास को टू है, आरेने है, इन सारी चीजों के बारे में डिटेल से जानकारी दी गई है, हमने वैक्सीन के लिए किस तरह से तयारी की, किस तरह से रिसर्च किया, पूरी जानकारी और कितने देशों को हमने वैक्सीन भेजा, इन सब के बारे में यहाँ पर आप जानकारी ले सकते हैं, उसके बाद अब आप देखें यहाँ पर चंद्रियान 3 है, चंद्रियान 3 की लेंडिंग से ले करके सारी चीजों के बारे में क्या-क्या हमें जानकारी दे रही है, किस तरह से हमने लॉंच किया उसको, इन सब के बा वाना पड़ेगा उसके बाद फिर आप एंटर बदन के बाद आप आगे बढ़ सकते हैं यह देखिए चंद्रियान 3 लोगों को भी बता सकते हैं कि मोदी गैलरी में जब आप आए तो आपको ग्यान विज्ञान के बारे में किस तरह की जानकारी मिली उसके बार Digital India परधान मंतरी नरेद मोदी ने जो सपना दिखाया आज जो घर-घर लोगों के पास डिजिटल तोर पे डारेक्ट पैसे मिलते हैं उनके बारे में परधान मंतरी आयुश्मान योजना इन सब के बारे में आपको जानगे यह देखे Digital India Village यहाँ पर एक गैलरी में एक है और इसके बारे में जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपको आगे एक गेम के रूप में हैं और आप गाउं में एंटर करते ही सब को जानकारी मिलेगी कि गाउं में अगर एक फैमिली है तो उस फैमिली को क्या कुछ मिला परधान मंतरी जानकारी चाहा है आउश्मान की बात हो, किसानों की benefit की बात हो, महलाओं की बात हो और इन सब चीज के बारे में یہ देखे परधान मंतरी ग्राम शडक योजना की बात हो इन सब चीज के बारे में यहाँ पर एक एक करके डिठेल से दिया गया है ये आप देखे सड़क योजना more than 7 lakh km of roads were completed under PM ग्राम सड़क योजना मतलब कहा जाए कि परधान मंतरी की जो यह योजना है ग्राम सड़क योजना तो अब तक कितने km सड़क बन चुके हैं इन सब की जानकारी डिजिटल इंडिया village में मिलती है और उसके बाद जब आगे बढ़ेंगे तो आगे हमारी जो foreign policy है भारत की जो आज सभी देश मानते हैं यहां तक कि अब China भी मान रहा है कि भारत ने मजबूती की है आर्थिक प्रगती कर रहा है foreign policy में भारत काफी तरक्की की है इन सब के बारे में यहां जानकारी दी है कि अब तक हमने किन किन देशों के साथ चाहे भोटान की बात हो नेपाल की बात हो या कतर की बात हो निदरलेंड्स की बात हो डेनमार्क की बात हो चीन, जॉर्डन, आयरलेंड, मंगोलिया इन तमाम कंट्रीज के अलावा तमाम जो राज हैं जिस प्रकास है हमने G20 में अपना लोहा बनवाया और सफलता पुरवक इस कारिकरम को सम्मीट को किया इन सब के बारे में अगर आपको जानना है तो आप इस मोधी गैलरी में आ करके आप घ्यान हासल कर सकते हैं कैमरा परशना अधेश चाहरसिया के साथ मनोहर केसरी इंडिया नियूस दिल्ले